राजस्थान में एक ऐसी ही साजिश रची जा रही थी। यहाँ पर ट्रेन को पलटाने का पूरा प्लान तैयार किया गया था। ये साजिश अजमेर में डेडिकेटेड फ्रंट कॉरिडोर पर रची गई। ट्रैक पर बाकायदा सीमेंट का भारी भरकम ब्लॉक रखकर ट्रेन को डीरेल करने की साजिश हुई। पटरी पर एक किलोमीटर के ही दायरे में दो जगह पर सीमेंट के ब्लॉक रखे गए थे। सीमेंट के जो ब्लॉक रखे गए थे उनका वजन करीब 70-70 किलो का था। इतना तो तय है कि किसी एक व्यक्ति का ये काम तो नहीं है। 70-70 किलो के दो बड़े बड़े सीमेंट के ब्लॉक्स रखे गए। गनीमत ये रही कि मालगाड़ी सीमेंट ब्लॉक को तोड़ते हुए आगे बढ़ गई। अगर मालगाड़ी डिरेल हो जाती तो बड़ा हादसा हो जाता। आपको बता दें कि सीमेंट के ये ब्लॉक अजमेर में सारथना बांगड़ ग्राम स्टेशन के बीच में रखे गए थे। मालगाड़ी के ड्राइवर की कंप्लेन पर आरपीएफ ने एफआईआर दर्ज करके मामले की जांच करनी शुरू कर दी है और हर एंगल से जांच की जा रही है।
अजमेर से ब्यावर जाते वक्त मांगलवास में इस वक्त हम मौजूद हैं और मांगलवास के जिस जगह पर घटना घटी है पटरी के बीच में हम इस वक्त मौजूद हैं। देखिए, मैं जिस जगह मौजूद हूँ मेरे से 500 मीटर दूर इधर और 500 मीटर दूर इधर, यानी दाहिनी और बाईं दोनों तरफ बड़े-बड़े 70 किलो से ज़्यादा बड़े ब्लॉक्स इस पटरी पर रखे गए। अब आप समझिए ये बड़ी लाइन है, इस बड़ी लाइन पर इतने बड़े ब्लॉक्स रखने का मतलब क्या है? एक बड़ी साजिश रचने की कोशिश की ट्रेन को डीरेल करने की कोशिश की जाए। अब देखिए पूरा इलाका अगर आप शुरुआत में देखेंगे तो पूरा सुनसान इलाका है, यहाँ कौन आके किस तरीके की घटना को अंजाम दे सकता है कोई पता नहीं चलने वाला है। लेकिन एक बड़ी साजिश रचने की कोशिश की गई है। इसी जगह से रात को ट्रेन जा रही थी जब दूदू से आगे निकली और इसी जगह पर आगे की तरफ सबसे जो बड़े ब्लॉक्स रख दिए गए और पीछे बड़े ब्लॉक्स रख दिए गए। इधर से ट्रेन आ रही थी तो पहला ब्लॉक जो वहां पर रखा था उसमें इंजन में टकराया और उसके बाद फिर आगे 500 मीटर दूर जहां पर आपको लोग दिखाई दे रहे होंगे उस जगह पर ब्लॉक्स रखा था, वो इंजन में टकराया और उसके बाद ट्रेन को रोक दिया गया। मालगाड़ी गाड़ी गाड़ी थी, अगर कोई पैसेंजर ट्रेन होती और अगर डीरेल हो जाती तो एक बड़ा हादसा हो सकता था। लेकिन जिस तरीके से बड़े ब्लॉक्स यहाँ पर रखे गए हैं इस पटरी पर, उससे एक अंदेशा साफ है। पुलिस ने भी अंदेशा जताया है कि कोई एक व्यक्ति नहीं बल्कि इसके पीछे कई लोग हो सकते हैं, क्योंकि इतने भारी भारी बॉक्स किसी एक व्यक्ति के सामर्थ्य की बात नहीं है कि वो इस पटरी पर लाके रख दे। कौन है, कहाँ से आए हैं ये लोग, ये अभी शुरुआती जांच की जा रही है। लेकिन हम आपको दिखाते हैं कि किस तरीके से इस जगह पर यानी इस बड़ी लाइन पर बड़े ब्लॉक्स रखकर एक बड़ी साजिश करने की कोशिश की गई कि ट्रेन डिरेल हो जाए और वो भी रात के अंधेरे में। लगभग साढ़े दस बजे ये घटना घटी थी और अगर उस जगह से पैसेंजर ट्रेन आ रही होती तो शायद ये बड़ा हादसा हो सकता था।
ट्रेन को डीरेल करने की साजिश किसने रची, फिलहाल इसकी जांच जारी है। जिस जगह पर रेलवे ट्रैक पर पत्थर रखे गए थे वो पूरा इलाका बहुत ही सुनसान है। आसपास ना तो कोई दुकान है और ना ही कोई मकान।
सर, ये एक बड़ी साजिश की कोशिश की गई है क्या कि ये ट्रेन की पटरियों के बीच में ब्लॉक्स रखे गए हैं, क्या मामला है?
ये देखिए, मैं जो संडे और मंडे की जो इंटरवीनिंग नाइट थी उसमें ये घटना हुई है। तो हमें रेलवे अथॉरिटीज़ की तरफ से और सूचना मिली, तो सूचना पे हमारी जो मांगलियावास थाना यहाँ पे लोकल है, वो जो हैं वो लोग गए वहाँ पे मौके पे मौके पे देखा तो उसमें रेलवे के जो आरपीएफ के लोग भी थे और भी जो रेलवे कंसर्न अथॉरिटीज़ थी वो भी थे। तो इसमें जो प्रथम दृष्टया जो लगा है हमें, कुछ जो रेलवे के ब्लॉक्स थे वहीं पे जो रखे हुए थे उनको उठा के दो जगह पे ये घटना हुई है। करीब दोनों के बीच लगभग एक किलोमीटर का एक डिफरेंस है। अभी इस संबंध में हमने मुकदमा दर्ज कर लिया है। तो रेलवे अथॉरिटीज़ की तरफ से जो एफआईआर दी गई, और चूँकि ये थोड़ा सुनसान सा इलाका है तो यहाँ पे जो भी आ, हमारे जो टेक्निकल एविडेंस होंगे या जो हमारी जो मैनुअल जो भी एविडेंस हमें मिलेंगे उसके आधार पे इसमें इन्वेस्टिगेशन किया जा रहा है। जो भी बात होगी वो निकल के सामने आएगी।
ब्लॉक्स कितने बड़े हैं, क्योंकि बता रहे हैं कि रात को इंजन से ब्लॉक्स टकराए थे उसके बाद।
हाँ, ब्लॉक्स काफ़ी ऐसा लग रहा है प्रथम दृष्टया कि भाई थोड़े भारी हैं, तो हो सकता है कि एक से ज़्यादा लोग भी इसमें इन्वॉल्व हों। तो उन सभी पहलुओं पे हम इन्वेस्टिगेशन करेंगे और देखेंगे क्या हो सकता है। यदि कोई साजिश या इस तरह की कोई शरारती तत्व हैं तो इसके लिए हमने एक एक एसआईटी का भी गठन हमने कर लिया है। वो एसआईटी टीम पूरी जिसमें सभी लोगों को हमने लिया है पुलिस की तरफ से, और वो हम देख के और उसमें इन्वेस्टिगेशन करेंगे।
स्पॉट पे जाने पे क्या लग रहा है ये डिरेल करने ही की ही पूरी कोशिश थी ये ब्लॉक्स?
देखिए, ये एक बार रेलवे अथॉरिटी से हम और टेक्निकली एक सपोर्ट लेके कि भाई इन, इस तरह की घटनाओं से क्या ड्रेल हो सकता है, तो यदि उस चीज़ से ड्रेल हो सकता है तो डेफिनेटली इस संबंध में भी पूरी तहकीकात की जाएगी।
अभी कुछ जानकारी कौन है?